एक्स की मांग लेकिन निकला टेल्स कोई खराब टॉस नहीं ता हारने के लिए इससे हम जबर्दस मैच की काम ना करेंगे ये हैं वो 11 खिलाडी जो अपने टीमों के लिए लेडिस इंजेट्स प्लिए एक रुमान फील जर्शकों के हर शोल स्पिन गेंबास को लाया जा रहा है यहां इनिंग की पहली गेंपा सामना करते हुए बहुत ही आकरामक बले बास है ये विश्व क्रिकेट में काफी तेज गौड लगाई है पहले रन के लिए यहां हमेशा दूसरे रन की तलाश में यहां दोनों बले बास इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्विकेट्स रही है कि मानू ऐसा लगता है कि कोई इने ने रोख सकता एक एक एक्स्टा रन चुराने से इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियन तरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां आहर गील्ड करको पीनग नियुक्ता हुएं विकेट के बीच ओ बहुत ही भेदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है जो मदद इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बहुत ही खराब शोर यह तो गेंबास ने चक्र व्यू रच रखा था जिस तरह मचली फस्ती है जाल में उसी तरह बले बास फस गए इनके जाल में तेज गेंबास को लाया गया है दूसरे छोर से बले बास नई केंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार बॉल सीदा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कवर पे फील्डर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने जाप खेल दिया है क्या ये दो ले सकते हैं यहां जो मदद इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा इनकी दीमी गती की गेंज से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं सवाप्थ हो सकती है सीधा फील्डर के पास खेल दिया है गैप ढूनने में असमर्द कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फील्ड प्लेस्मेंट्स लगाए है आजे हाँ कि अच्छे वाद के अच्छा वागें अच्छे में आजिए अच्छे अच्छे अगली गेंज स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी तक देने जल कूरे बिगे ले लेने की पोषिष खोगी यहांपर मुझे कह एच्छी यहां? आई अपान मटना कुझे तबाटी जार आपो हो तो मैंजे? आई बाल हो पे बोलर को अपनी लाइन एंड लेंज सटी रखनी होगी इस फिल्ड के साथ पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की तिशा में खेल के आउट हुए हैंगे इसलिए पॉइंट पे फिल्डर मौजू है अभी आशोट अबर अफर देश दोड़िक तो दोरक मिल सकते हैं यहां अनिंग मिट्वें तो रगेट्स बहुत युमता रहे हैं दोना बल्ले बाजों के बीच जो मदद कि इस गेलबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा कि कि अधी कि सुप्सूरती से मारा है शाट को एस इस अधर आए तरफ आए पर सुप्सूरती एक सप्राइब घुट आमे नजर आए पुर अधर को आए पॉल सीडा फील्टर के हाथ में तोई गड़ नहीं सूझा। पॉसिटिव फीड प्लेस्मेंट नगाई है बोलर और कफटार की अफूरी आ सीदा फीड्र के पास, मनले बास सरलिता जे खेल पा रहे हैं इस चॉट को कफटाण की फीड प्लेस्मेंट Creativity पॉप्र के लिए वहां बाल सीधा फिल्डर के हाथ इस पिनर की तूसरे छोड से लाया गया है पाटिंग बाहर दे कि समाम ती फिल्डिंग टीम अब दो से जादा पिल्डर टाइरे के बार रख सकती है बहुत ही कॉंफिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए कवर पे फिल्डर टैनाज की यहीं कैप्टन ने इस फिल्ड के साथ बल्ले बाज़र को स्ट्राइक रोटेट करने में असानी होनी चाहिए मौल सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रख में जो मदद इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा प्राइब यहां चुराल यह एक रन बड़िया रन बिट्न धिल्टाइब कर देख है कि यह सो गाज़र वाज़र का इस वाज़र से बाज़र को इस विल्स वाज़र के वह उनका ने आजाकत से खेल दिया है सिट यहां पर सपिनर से बिगट लेने की कोशिश होगी यहां पर इस आक्रामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियर तरंग के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ अच्छा शॉट लेकिन सिंगल ही मिलेगा फिल्ड रहे कवर पर अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए माज़बड़ी स्पिनर्स के खिराफ काफी आक्रामक रवय्या अपनाया है इन्होंने और यह स्टम्प बाहर निकलने की कोशिश नहीं है बल्यबास की और बहुत ही अच्छी स्टम्पिंग बल्यबास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बल्यबास ने केल बाजी को सधारन मना दिया है चाहिए दिखते हैं आ रहे क्या होगा कोई लोकान नहीं था वहां पर वाल सीथा सीमा नेखा के बाहर कुर श्टम्पिंग शोलीule दूसरे चोड खर सरे when दाय गया हैं। ओ, बहुत ही बहतरीन कप्तानी यहाँ, इसे कहते हैं होमवक करके आना, बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है उठा के खेल दिया है, गैप में गई और यह बहतरीन चौका दर्शक इनके दिवाने हैं, और क्यों न हो इतना खुल के खेलते हैं, मानों हर बॉल पे छका मार देगी इनके तो बल्ले से सिर्फ जौके और छक्ले ही जा रहे हैं, चलिए देखते हैं अगली गेन का हमारे बल्ले बल्ले बास को देखते हैं मारे के हाथ में इसे के पे असनी रुली अवैसे होगी इसे वीडिये एकदम दूमनाँ से यह गेन बास कर रहे हैं अब जोट से के आपशे अरुट जोर से के आपशी कर रहे हैं इससे कर देखते हैं, नहींव अटार रूजर बेट दूना जोट ज़ना है क्या रोम मांचक नाच चल रहा है दर्शक भी बड़े ही जोश में लग रहे है इता के केल दिया है शांदार बल्लेबाजी और ये चेरन बल्लेबाज यहां काफी आक्रम अक्मूर में लग रहे है ये बड़ी आलो नहीं अध्भूत रनिंग नाव अधेस ने स्वीटी ने आतने लठाई है सेवांग उसरे चोर से टेस कती की गेम बस को लाया गया है ये बहुती कठिन फील्ड है गेम बाजी कड़ने के लिए ये बाज को मनी लाइन और लेंज बड़ी सठीक रखनी होगी शॉट गेम बास के पुरे अकड को चपना चूर कर दी हुई छेरण याल जबेच्वन होई के न वरी अच्छी बाजिग फॉर्म में लग रहा है बल्लेबास बल्लेबास बैके लिए पूरी तरह बयाँ अवाम में केल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहां हो और यह आउट वल्लेबास अवेले नियोड जाते हुए अताश निराश पुदाश यह है जो पाउंडरी से किस्ट परमाते हैं कोई ही बात प्रिपक्षीटी को भखो भी मालते है अट्रिक गेल बाजी तो यहां बल्ले बाजो के पूरी तरह छक्के छुड़ा रही है ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बाज को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है बल्ले बाज निश्चित गूप से दो रह ले सकते हैं सिंगल्स और डबल्स लिमिटेट ओवर्स फॉर्माट में काफी जरूरी है चुरा लिया है एक रण बड़िया रण बड़िया रणीं बट्रीन दरिके ट्रूरी तरह लिए स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ पर कवर्स पे फिल्डर तैननाथ किये हैं कैप्टन ने वाल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रण एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तद्दील करने की कोशिश करनी होगी चलिए देखते हैं कि अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी उठा के खेल दी है गाप में गई और ये बैतरीन चौका बल्लेस तो ऐसे कॉन्फट हैं कि बता रहे हैं कि अगली बॉल कहा हम आरेंगे बहुत लै में नजर आ रहे है उठा दिया है छे रन जैसे ही बैक पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई सदे नहीं था कि ये छे रन है बल्ले बाज ने गेंद बाजी को सधारन मना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा बल्ले बाज ने इस गेंद को पड़ा भी और जड़ा भी लगाया च्छका जब ये मारना शुरू करते हैं इनको रोपना पुश्किल है हवा में उठा दिया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे दूसरे च्छोर से स्पियर कागमन बल्ले बाज अपनी पहली गेंगी तयार करते हुए काफी तेज दोर लगाई है पहले रन के लिए यहाँ हमेशा दूसरे रन की तलाश में यहाँ दोनों बल्ले बाज बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स यह बहुत ही कठिन फील्ड है गेंग बाजी करने के लिए गेंग बाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी अच्छी तरीके से खेला आसानी से दोर लग मिल सकते हैं अच्छी अच्छी तरीकेट्स बहुत ही उंदा रही है दोनों बल्ले बाजों की बीच हुआ है हुआ है है हुआ है और चाप में भी चार रन बल्ले बाज पूरे थी अंधन में थे वहां का आओ लोके तो गर्शा मेंगा थी ऑन जा विड़त नाओ नाओ विडेशा हो एक वो इसम्ट आओ प्सक्राव हो इसम्टकरः नाओ, ऊचिना किस अपने में आओ अचिना क्यों में, यह प्रोवन जुटरी व्हाही व्हाया कोई इसम्टकरण आओ, फितक हो एक अज़ा हा क इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे हम एक रोमान्चक खेल देख रहे हैं अच्छा लग रहा है कि दर्शक पीस में शामिल है बल्ले बास की अच्छी कोशिशन पर बॉल सीधा उप्रील्डर के हाथ में पावेलियन का लंबा रास्ता तैय करना पड़ेगा बल्ले बास को आप बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगातिया है बल्ले बास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंद बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का सबर्दस परहार क्या सबर्थ अगेंद और बल्ले का स्पीडर को लाया गया अटैक में देखते हैं स्पिछ से कितना लाब उठाते हैं बल्ले बास अपनी पहली गेंद की तैयारी करते हुए सीदा फील्डर के पास बल्ले बास सरलता से खेल पा रहे हैं इस चौट को कवर पे फील्डर तैनाद किये हैं कैप्टन ने जो मदद इस गेंद बास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा मगर में खेल दिया है और क्याप में भी चार रन बल्ले बास पूरे नियंद रन में थे वहां बल्ले बास यहां काफी आक्रमक मूड में लग रहे हैं बढ़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्ले बास इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बेट्वीन दो विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोख सकता एक एक एक्स्टा रन चुराने से पहली पारी के समापती लक्ष्या सामने है अस पावेलेंग की और जाते हुए रनों का पीछा करने की पूरी तैयारी एक बार फिर स्वाक फील्डिंग टीम को तेज गेनबास को लाया जा रहा है इस छोर से इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुती सूझबूच और नियंतरन के साथ गेनबाजी करनी होगी यहाँ उपर से मारने का मन बना लिया था और सक्षम उए करने में फील्ड में परिवर्तन एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके है लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी ओहो ओहो उठा के खेल दिया है खुपसूरत शॉट और यह सीधा बाउंडरी के पार क्या बल्लेबाज एक और बाउंडरी का प्रयाज करेंगे देखते हैं यहां तो भईया डेट गोल दे दी गई है एंपायर द्वारा इनकी फील्ड प्लेस्मेंट तो मानो फील्डिंग नहीं चक्र व्यू रचा रखी है इसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म फिज लाइफ वाह क्या बात है यह शॉट गया हवा में और गया अपने भी गया यह एक ऐसे बल्ले बास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे यह देखो बल्ले बास का रौदर रूम उसे मालू है कि गेंद का क्या हश्र करना है दर्शक इनके दिवा आने हैं और क्यों नहो इतना खुल के खेलते हैं मालो हर बाल पे च्छका मार देंगे शोट गेंद बास के पुरे अकड को चकना चूर करती हुई छेरन और दूसरे शोट पे भी तेज गेंद बास को ही लाया जा रहा है बल्ले बास नहीं गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार बहुत उम्दा शोट छेरन के लिए कर्शनिय शोट फील्ड में बदलाओ इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छके ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहा मारेंगे यह शोट गया हवामे और गैब ने भी गया क्या रोमांचिक मैच चल रहा है दर्शक भी बड़े ही जोश में लग रहे हैं वाँ भाई वाँ विस्पोटा गेंद बाजी फील्डर है कवर पर बहतरीन टाइमिंग सतीक प्लेस्मेंट और चार रन के पूरे हगदार बल्ले बाज यहां काफी आक्रमक मूर में लग रहे हैं बहतरीन शॉट गेंद सीमा रिखा के बाहर और चार रन बहती बड़ी अताल में दोनों बल्ले बाजों के बीच एक महत्रपून पारी बैटिंग टीम के लिए ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बहती बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे कि जब तक तोडेंगे नहीं तब तक छोडेंगे नहीं इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां कर्थाला प्रहाल बल्ले बाज का छेरान फील्ड में बल्लाव जब फुल फ्लो में खेलते हैं तब इनकी बल्ले बाजी देखने लाइक होती है उपा के खेल दिया है गैप में गई और ये बेतरीन चौका अब पता नहीं भाईया ये गेन कहा जाएगी शादिर के इंद बाजी बोलर द्वारा फील्डर पॉइंट पे लगाया गया है खतर नाक शॉट और की लेंट को चल्दी पिक कर लिया था बल्ले बाज ने बढ़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्ले बाज लाइन और लेंग माप में तो एक सेकेंड नहीं लगाते हैं ये बहुत ही बढ़िया सिक्स ये पारी इनका जरूर मनोगर उपर करेगी बोलर्स को अपनी लाइन का ध्यान रखना होगा खराब शॉर्ट सेलेक्शिन विल्पल समझ नहीं पाई गें तो बहुत ही आकरामक बल्ले बास है ये विश्व क्रिकेट में पढ़ने का बॉल के साथ अच्छा कार में खेरान फील्ड में बलाओ दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे च्छका मार देंगे अवा में खेल दिया थावा ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और ये आउट टीप पॉइंट पे फील्डर लगाया है कप्तान ने गबूँ नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए बल्यवाज नहीं गेंद खेलने के लिए पूरी तरह त्यार हुआ है इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंट कहा हमारेंगे क्या रोमान्चक में चल रहा है दर्शक भी बड़े ही जोश में लग रहे हैं काफी जोर से लगी है तेज गेंट बास को लाया गया है दूसरे छोर से यह बहुत ही कठिन फील्ड है गेंट बासी करने के लिए गेंट बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी गेंट बास अच्छी लए में दिख रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चलिए देखते हैं बल्ले बास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंट बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का बल्ले बास यहां काफी आक्रमक मूड में लग रहे हैं बल्ले बास निश्यत रूप से दो रन ले सकते हैं पढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बास की विकेट के बीच सबर तरस्ट शॉट बल्ले का बढ़िया कनेक्शन और गेंद का इस सीद है हमाई आत्रपार बढ़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्ले बास हिलारान तेजी से लेते हुए बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बास की विकेट के बीच बढ़िया बढ़िया हुआ में और गैप में अभी गया सिंगल्स रोखने के लिए पॉइंट फील्ड है जगा पर जो और से रिखी चुगी दोनों पर गैप में खेर दिया है दो रन की कोशिश होगी यहां रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत युम्दा रही है दोनों बल्ले बास की बीच मौझूदा रन रेट को देखते हुए बल्ले बास अपने रूप बदल रहे हैं बल्ले बास पूरी तरह से चुपके बर्विया बोले गैंद बास अच्छी लए में दिख रहे हैं क्या यह विकेट ले पाएंगे चलिए देखते हैं फ्रंट फुट पे आके गैंद को रोका बोलर अपने पसंदीदा छोड से गैंद बाजी करते हुए अच्छा शौट लेकिन सिंगल ही मिलेगा यह तो चीद है कि रफटार से भाग रहे हैं एक को दो में बतर रहे हैं और दो को तीन में बाटिंग टीम अपने रिकॉइड रटरेट को बना के रखने में बड़ा अच्छा कार्रे कर रही है और यह शौट बस एक रण ही निकान पाए सिंगल्स और डबल्स लिमिटेट ओवर्स फॉर्मान में काफी जरूरी है गेंबाजी में परिवर्तन तेज गेंबाज को आकरमन के लिए लाया गया है इस आकरमक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूच बूच और नियंतरन के साथ गेंबाजी करनी होगी यहां ओहो उठा के खेल दिया है खुबसूरत शॉर्ट और यह सीधा बाउंडरी के पार शेत रक्षन में तब दिली जब फुल फ्लो में खेलते हैं तब इनकी बल्ले बाजी देखने लायक होती है जब फॉल में हो तो इन्हें रोकना ना मुमकिन होता है दोनों टीमों के प्लियर एक दूसरे का हाथ मिला लेज स्केराइए रान जेसे अर राइगा गाव दो मार चाहोवर जेसे ने जेसे बीजन ने खाववर झाल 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 ऐस सबस्केरा, चक्छाए हो, आरफ न आरता हो, भी आर झाल झाल। मैं यूवाज साथ, तो आवाज है लिसो भी आरता हो. वेल्कम तु दे रियल क्रिकेट स्टुडियोज वेल्कुड दोनों कप्तान मैच रफ्री के साथ टॉस के लिए तैयार हुआ। तैयार हुआ। बान्चक मैच की शुरूर और ये आ रहे हैं इल्डिंग साइड ये आए सलामी बल्ले चलिए सब तैयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए क्या बल्ले बाज एक और बाउंडरी का प्रयास करेंगे देखते हैं बल्ले बाज में अपने ही अंदाज में इस केंद को जाने दिया लाल जी है बहुत ही अच्छी थाल मेल तोनों बल्ले बाजों की बीच परें बढ़ी आरानी बीड़ी दोगेंट्स बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नॉट आउट देते हुए अतिरिक शुरक्षा के ये दीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया गया है जो मदद इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा ये शौट गया हवामे और गैब ने भी गया हाँ है कि फुल टाइथ हाई कि अध्याइश है इस थे इस तिम नजर आ रहे हैं पूली मैच मारा में तेकर लिटी ट्वेंटेमा आज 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 चे रण लगता है धीरे धीरे फार्म में आ रहे हैं बलने पास यहां तेज गेन बास को लाया गया है दूसरे छोड से बल्ले बास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए बल्ले बास ने गेन बास को सधारन बना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा बॉल हवा से बाते करती हुए सीधा बाउंडरी लैंग के पार छे रण दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन का हमारे की बहुत ही बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं हम एक रोमान्चक खेल देख रहे हैं अच्छा लग रहा है कि दर्शक भी इसमें शामिल है अगर इसी तरह मारते रहे एक तो बॉल चेंज करने की नौवत आ जाएगी बहुत ही खुबसूरत बाउंडरी बल्ले से निकलते ही अपनी किसमत लिखवा गई तो ये गेंगे बल्ले बाज यहां काफी आक्रमक मूड में लग रहे हैं क्या चानुक शॉट लगा है ऐसी शॉट की अवास सुबह मन मंतर मुग दो जाता है क्या है क्या उटी से लग महीं जाता है